नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Prayas by Vinod में। हम फिर हाजिर हुए हैं आपके लिए लेके एक विशेष जानकारी जिसका टॉपिक है केला हानिकारक भी। जी हाँ दोस्तों, हम सभी कभी ये नहीं सोचते कि मार्केट में जो खूबसूरत दिखने वाले केले हैं वो आखिर इतने खूबसूरत क्यों होते हैं और इनको पकाया कैसे जाता है और इनको हम लोग बगैर सोचे समझे कितना सारा उपयोग करते हैं। पूजा में, खाने में, पेशेंट को देते हैं, जो व्यक्ति बीमार है उसको भी हम लोग फल ले जाके, केले ले जाके दे देते हैं। आज हम बात करेंगे केले की पकाने की पूरी विधि के बारे में। दोस्तों, जो ये मार्केट में केला उपलब्ध होता है, इसको पकाने के लिए एक ख़तरनाक किस्म के केमिकल का उपयोग किया जाता है। ख़तरनाक इसलिए क्योंकि जो उसके पकाने की प्रक्रिया है वो हम आपको बताएंगे, तब आप समझ जाएंगे कि ये ख़तरनाक कैसे है। जो विशेष प्रकार का केमिकल होता है उसका मात्र पाँच से सात एम एल केमिकल बीस लीटर पानी तक के लिए पर्याप्त होता है। ये जो हमारे दुकानदार भाई होते हैं, ये जो है पाँच से सात मिलीलीटर केमिकल को लेके बीस लीटर पानी में मिला देते हैं। उसके बाद पानी तब तक इस्तेमाल किया जाएगा जब तक कि ख़त्म ना हो जाए। मतलब ये हुआ कि बीस लीटर पानी में केला निकाल के कच्चे केले को डुबो डुबो के तब तक रखेंगे जब तक कि पानी पूरे तरह से ख़त्म ना हो जाए, वो केमिकल वाला पानी ख़त्म ना हो जाए। ये होती है उसकी प्रक्रिया। केला काटेंगे, उसके बाद उस केमिकल वाले घोल में बीस लीटर में जो पाँच से सात एम एल केमिकल मिलाया गया उसमें डुबाते जाएंगे, डुबाते जाएंगे, बाहर रखते जाएंगे, डुबाते जाएंगे, रखते जाएंगे। उसके बाद इसको ढक के पूरी तरह से केलों को रख देते हैं। तीन से चार दिन में मौसम के अनुसार ये बिल्कुल पक के तैयार हो जाता है। अब आप सोच सकते हैं कि बीस लीटर पानी में पाँच से सात एम एल केमिकल मिलाया गया है और जो कि मौसम के अनुसार दो तीन दिन में गर्मी हुई तो दो ही दिन में बिल्कुल पीला कर देगा केले को। अब सोच लीजिए कि हम लोग उतना ख़तरनाक केमिकल का कुछ अंश तो हमारे अंदर जाता ही है, तो हम लोग खुद ही सोच सकते हैं कि कितना हानिकारक है।
जबकि ये प्रशासनिक स्तर पे पूरी तरह से प्रतिबंध है कि कोई भी दुकानदार भाई केला जो है केमिकल से नहीं पकाएगा। लेकिन बस शॉर्टकट के तरीके के लिए सब कुछ शॉर्टकट ही आदमी ढूंढता है, इसलिए सारे जो है केमिकल से पका के तत्काल में जल्दी के लिए सब कर देते हैं। तो हम सभी से अनुरोध करेंगे कि हम लोग जब भी केले खाएं प्राकृतिक रूप से पके केले, वो बीस रुपये दर्जन के बजाय तीस रुपये दर्जन दे, लेकिन जो प्राकृतिक पके हों हम उनको दुकानदार से मांगें। जब हम लोग ज़्यादा डिमांड करेंगे कि आप बीस की बजाय तीस रुपये लीजिए, ले, लेकिन हमें प्राकृतिक केले दीजिए पके हुए, तो जो पैसे ज़्यादा मिलेंगे तो हमको कम से कम शुद्ध चीज़ें तो मिलेंगी। या फिर सारे लोग जब जागरूक हो जाएंगे तो केमिकल वाला सिस्टम ख़त्म होगा। जागना तो पड़ेगा ही हमें। हम कम खाएं लेकिन अच्छा खाएं। जी हाँ दोस्तों, कम खाइए, अच्छा खाइए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।